मैटम जी यह क्या? अरे यो मैटम जी का इस्टाइल है सॉरी बंदुकनी जी लेकिन हम तो चोरो का पीछा कर रहे थे वो लोग शर्मा जी के घर से उनकी मोटर साइकल चुरा के भागे है अब बावडी बूझ मैं भी तो चोरो का ही पीछा कर रही थी मगर वो न जाने कहां से निकल गए लगता है उधर है चलो अब भैस की बूझ और मोटर साइकल चुरा कर भाग रहा था रयोग तो वही नई डिटेक्टिव एजंसी वाला आदमी से भाग रहा था नहीं बंदुकनी जी भाग गया चौर तो भाग गया लेकिन हमने उससे यह मोटर साइकल छेल लिया छेल लिया अच्छा तो पहले से यहां क्या कर रहे थे पीछा चौर का पीछा कर रहा था हम लोग हमारा दूसरा साथी अभी अभी चौर का पीछे गया है शायद चौर को पकर सके लेकिन ये शॉल जो आपके हाथ में है ये तो चोर में ओर रखी थी आपने बिल्कुल ठीक का ये शॉल चोर में ही ओर रखी थी हमने उसको फकड़ा तो शॉल हमारे हाथ में रह गई और चोर भाग दया हर बार चोर ही भागता है और माल पकड़ा जाता है और हर बार ऐसा इन फोरेनर्स के साथ ही होता है या फिर यह सब यही करते हैं कोई तो चटपटा आइडिया लगाना ही पड़ेगा चाचु सुनिये पच्के कहा जाओगे हाई हाई यह क्या का रहे हूँ आज गल तो जाबतेखों तब मख्हिया ही मारते रहते हैं तो और क्या करूँ कामधन्दा कुछ है नहीं कितने दिन से कोई केज भी नहीं आया ऊपर से मेरे चाय के गिलास से दो बून चाय मक्हिया पी गई यह देखो देखो बल्ला की चाय कोई मख़्ी पी जाए ये कभी नहीं हो सकता आँ रुग्याव चोरों से चोड़ी वे ये ट्रॉक हमारे हवाले कर दो वरना हम तुम्हें गोडी मार देंगे मेरी गानुक ओए चाचे के कर दिया तुने जिसकी किस्मत में जो जो है उसको वो वो मिलेगा हाथ यूपर कर लो दोस्तों अपनी जगह से कोई नहीं हिलेगा हमको लूटने चले थे बोलो बोलो क्या हुआ डर लग रहे क्या इनको बचाने के लिए तो भती जा जाएगा खोजी करे खोज और मन माजी मारे माज यही तो मेरा प्लान है अब मुझे उपर जाना ही पड़ेगा मन माजी सरजी भती जा हमें गुबार में फसा देगा उसकी तरफ मत जाओ यह नहीं मन माजी सरजी यह कैसे किया यह मेरी पलटवार गन जिसने खोजी का खेल खत्म कर दिया देखू तो यह क्या मुझ तो खुल गया लेकिन मैं अब खुद ही बंद हो गया जिच्चे अब मेरी मारी लेकिन मेरे पास भी खोजी अंकल की बलून कटिंग सिजर है यह सिजर तो अब इस बलून पर काम नहीं कर रही है काम करेगी कैसे पलटवार गन में चमतकारी चिपकूगम जो डाला है सारे खोजी के आविशकार है न वह पती जे वह यह क्या हो रहा है सारे खोजी अंकल के आविशकार इस्तिमाल करके मनमौ जी ने हमें ही भसाया है रभावडी बूज भैस की पूछ और तो इब के करेंगे इससे पहले कि मनमौ जी अपनी अगली चाल चले हमें खोजी अंकल से हेल्प लेनी होगी ठोलकी इतने दिनों की ख्वाइश पूरी हो रही है इन सब को लाद मारने की ओई जी जे वैसे भी बहुत दिनों से फुटबॉल नहीं खेले हैं अब तो इस गुबारे को कंट्रोल करना ही पड़ेगा खुलकी क्या लाइन बोलती है बंदूकनी जी कानून के हाथ और बंदूकनी की लाद से कोई नहीं बच सकता अब हमारी लाद से बच के दिखाओ ये नहीं क्यों क्यों कि नवचैंचा, एला काद से धिस्तुया फतीजा छिबकली ऐसे हाथ नहीं आएगा अब हम इसके पीछे नहीं भागेंगे बल्कि अब ये खुद ही हमारे पास आएगा जाओ मेरी रोबोटिक बीज अपना कमाल दिखाओ इस बात पर तो एक सेल्फी बनता है बास स्माइल प्लीज पकड़ लिया अब ले चलो इसे अपनी लाब में खोजी सिंग जी पती जे को खोजना है और बचाना है उस मनमोच जी ने पती जे को छिपकली बना कर पकड़ लिया है जल्दी से एंटीडोट बढ़ाओ और उसे तून दो चाचा मैं एसे एंटीडोट नहीं बना सकता हूँ लेकिन अगर मैं उस लाब में पहुंच जाओं तो मैं तो मैं एंटीडोट बना सकता हूँ हां वो तो ठीक है लेकिन हम भती जे को धूण देंगे कैसे हां मेरे इस जी पीएस लोकेटर से यह किसी भी हाइब्रीड को लोकेशन मिल गया रह्मन मौजी थारा खेल खतम बॉस आप और आपके एक्सपेरिमेंट्स लगता है फिर से जेल चाला पड़ेगा बटुक हम डर क्यों रहे हैं हमारे पास हतीजा है हाथ नीचे कर और बंदूकनी जी मुझे गिरफ़तार करने से पहले यह तो देख लो कि तुम मेरे पती जे को मारता है मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं करके करते करते मेरी हटिया ब्रेक होड़िये यह यह पॉपिंगा लॉकिंग ने तो मेरी बड़ी लॉक कर दी अब चाबी लगाओ और मुझे अजाद करो चाचू अब बंदुकनी जी की लाग यानी बच्चू बॉक्सर का घूसा है ऐसे समझो और उससे बचो रह चाचे ओ तन्ने मारने का मन तो ना सै और कुछ पाने के लिए कुछ खाना भी पड़े सै चाचू पहले से बचो और दूसरे को पंच करो अ तो कर द कर दो अ कर दो मन मौजी करता है खोज और मारता है मौज अब ये मास्क पहन के मैं बनूगा रिफ्री वासर जी अब देखते हैं कैसे जीता है भतीजे का चाचा तूरूरू रेज जर्सी में है बच्चू बॉक्सर और यलो जर्सी में है चाच्चू बॉक्सर रेफ्री बजाये सीटी और होगा बाउट शुरू इस केले के छिलके को तो मैं एक ही राउन में मसाल दूंगा नौकाउट कर दूंगा अरे मैं रेफ्री हूँ मुझे क्यूं आप मार रहे हो कर दो